हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके इस अपने यूट्यूब चैनल में और आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। और ये एक नोटिफिकेशन है जो यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू की तरफ से रिलीज़ किया गया है। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे सर एडमिशन लेनी है Lateral Entry में, GCET में अगर एडमिशन लेनी हो या बाकी कॉलेजेस में अगर एडमिशन लेनी हो तो किस तरीके से एडमिशन ली जा सकती है। तो Jammu University के अंडर आने वाले सभी कॉलेजेस जिसमें आपका GCET आता है, गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज जो है, उसके बाद माई महंत बचित्तर सिंह है, भार्गवा इंजीनियरिंग कॉलेज है, योगानंदा इंजीनियरिंग कॉलेज है। इन सभी कॉलेजेस में अगर आपको एडमिशन लेना होगा Lateral Entry में सेकेंड ईयर में, तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कब से डेट स्टार्ट होने वाली है, वो यहाँ पर हम इस वीडियो में समझने जा रहे हैं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें ताकि आपको सारा कुछ एक एक करके क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एप्लीकेशन जो है वो इनवाइट की जा रही है एलिजिबल कैंडिडेट्स के द्वारा B.E में। B.E होता है बैचलर इन इंजीनियरिंग और B.Tech होता है बैचलर इन टेक्नोलॉजी। दोनों एक ही कोर्सेज का नाम है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है दोनों में। B.E बैचलर इन इंजीनियरिंग और B.Tech बैचलर इन टेक्नोलॉजी। यहाँ पे Jammu University के अंडर B.Tech नहीं करवाते हैं, B.E करवाते हैं, that is bachelor in engineering in civil engineering, civil engineering और जो भी कोई हमारे ट्रेड हैं, बाकी ट्रेड्स भी दिए हुए हैं। Programme second year third year under lateral entry scheme for the session 2021 to 2022 in the colleges affiliated to University of Jammu, Jammu in the following dis-, uh, disciplines. तो, तो ये हमारे सामने कुछ, अ, ट्रेड जो है नीचे दिए हुए हैं, civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, computer engineering, electronics and communication और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग। इन सभी के अंदर जो हैं ये, अ, सीट्स निकली हैं। कैसे फॉर्म भर सकते हैं और कब तक फॉर्म भर सकते हैं, कैसे फॉर्म भर सकते हैं और कब तक फॉर्म भर सकते हैं वो हम आगे, अ, समझते हैं। Online application form may be filled by the eligible candidate. जो एलिजिबल कैंडिडेट है उसको with effect of six nine two thou-, uh, two thousand twenty one, uh, uh, कल मतलब छः तारीख से आप फॉर्म भरना शुरू कर देंगे थ्रू द डोमेन लिंक। जो लिंक है इनका लिंक है GCET lateral entry dot co dot in. तो आपको G C E T lateral entry co dot in में जाना है और वहाँ से आप सीधा फॉर्म भर सकते हैं। Also available on the college website. College website जो है W W W dot G C E T Jammu dot org dot in में भी ये आपको अवेलेबल होगा। Last date for the submission of online application form is twenty seven zero nine two thousand and twenty one. आखिरी डेट जो है एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने की वो सत्ताईस नौ यानी सत्ताईस सितंबर 2021 है। Mandatory candidate candidate have to submit the print out of the duly filled in application form. और जो आपने फॉर्म फिलअप किया है उसका प्रिंट आउट आपको निकाल लेना है, डाउनलोड करना है और उसके साथ आपको एक डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट प्रिंसिपल के नाम से, ठीक है, G C T Jammu in the office of undersigned by the post और in person latest by five ten two thousand and twenty one, पाँच दस दो हज़ार इक्कीस तक आपको ये डिमांड ड्राफ्ट जो है ये बनाना है। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जो कैंडिडेट है वो डोमासाइल होना चाहिए जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी का। दूसरी चीज़, उसके पास diploma in engineering three year passed out diploma in engineering जो है वो होना चाहिए, या फिर BSc bachelor in science non medical, क्योंकि आपको पता है bachelor in science non medical और डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग इसको इक्वलेंट माना जाता है टेक्निकल कोर्सेज में। However the candidates appearing in, अब ये डाउट था बच्चों को कि सर अभी हमारा तो पास ही नहीं हुआ पेपर, अभी हमारे हो रहे हैं, तो सिक्स सेमेस्टर के जो कैंडिडेट अभी अपेयर्ड हैं, अभी जो अपेयर्ड हैं डिप्लोमा एग्जामिनेशन में फाइनल ईयर में या फिर बीएससी में जो बच्चे अपेयर हैं वो भी इनके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। Such candidate have to produce their original marks. ऐसे कैंडिडेट्स को अपने ओरिजिनल जो मार्क्स कार्ड्स हैं बिफोर और at the time of counselling, counselling से पहले या काउंसलिंग के बाद में सबमिट करने पड़ेंगे। If they figure in the list, list, अगर वो लिस्ट में उनका नाम आता है, कैंडिडेट्स क्वालिफाइड और कॉल्ड फॉर द काउंसलिंग, अगर उनको बुलाया जाता है, ठीक है, as the case may be. If a candidate has been called for counselling, अगर उसको बुलाया जाता है but has failed to produce the original marks card, लेकिन उसके पास ओरिजिनल मार्क्स कार्ड नहीं है in qualifying examination, qualifying examination में, he she shall not be considered for the admission, उसको एडमिशन में कंसिडर नहीं किया जाएगा। कोई तरह की अपर एज बार नहीं है for appearing in the entrance test. इसके लिए एक एंट्रेंस टेस्ट होगा, आप सभी को पता ही है, फॉर्म भरने के बाद आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा और उस एंट्रेंस टेस्ट के आधार पे आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। तो अगर आप मेरिट में आपका नाम आ रहा है तो आपको सिक्स सेमेस्टर की मार्क्स कार्ड भी जमा करवानी पड़ेंगे। कोई अपर एज नहीं है, कोई भी एज का आदमी इसको भर सकता है। Admission for the engineering courses both in government and the private colleges, चाहे आप प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन ले रहे हैं चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं।
बाकी आप इसकी इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching this video. God bless you all.